मसाला भिंडी या भिंडी तो प्याजा, आज मैं इसकी रेसिपी शेयर कर रहे हूँ, बहुत ही डिफरेंट टेस्ट होता है, और इस सूपर यूमी, इसकी जो ग्रेवी होती है, मल्टी प्रपस ग्रेवी बनाएंगे, इसमें आप ना केवल भिंडी बट आलू या फिर कोई और वेजिटेबल, आपकी पसंद की जो ग्रेवी वाली आप खाना पसंद करते हैं, वो इसमें आप बना सकते हैं, तो चलिए इस अमेजिंग सी भिंडी की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कप कर्ड ले लिया है, यानि की ताज अब यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसालों का यूस किया है, सूखी लाल मिर्श, तेश पत्ता, बड़ी इलाइची, काली मिर्श, एक दाल चीनी का तुकड़ा, कुछ जीरा, दो लॉंग और थोड़ी सी ही, इन सब चीजों का आज हम यूस करेंगे, तो सबसे पहले एक प पर रोस्ट करें, मसालों को हमें जल्ले नहीं देना है, उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं प्यास, ही मैंने रफ़ली चॉप किया है, उसको भी मैं इसमें डाल दूगी, और इस प्यास को हम चलाते हुए अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे, प्यास अच्छे से रोस्ट हो गई है, इसमें डाली है कुछ गार्लिक और साथी में हरी मिर्च, और फिर इसमें डाला है कद्दू कस किया हुआ अद्रक, इन सब चीजों को भी हम एक मिट तक साथ सौटे कर लेंगे, अब हमना जो दही और मसालों का मिक्शर बनाया था, वो भी हम इसमें डाल देंगे, यह important है, इस मिक्शर को जब आप डालेंगे तो आप इसको लगाता चलाते हुए ही पकाएं, क्योंकि अगर आपने दही छोड़ दिया ऐसे ही तो वो फट सकता है, तो इसलिए इसको लगाता चलाते हुए पकाएं, जब तक कि दही में से आपका आपक अच्छे से रिलीज ना हो जाए, यहाँ ओए अच्छे से रिलीज हो गया है, दही कुक हो गया है, इसमें मैं डाल दूँगी रफ्ली चॉप किया हुआ टमाटर, इसको भी हम कुक होने देंगे तमाटर के जो अच्छे से कुक हो जाएगा, उसमें मैं डाल रहे हूं एक कप पानी और इसमें अच्छे से बॉइल आने देंगे. थोड़ी दे तक हम इसको बॉइल कर लेंगे. पानी हमें इस gravy को पीसने में help करेगा इस पानी की help से हमको smooth gravy मिलेगी नमक डाल देंगे अपने taste के according तो यहां हमारा mixture बनके तयार है flame को off कर देंगे और पीसने से पहले इस में से हम खड़े masाले अलग कर देंगे तेजपत्ता, ilaiji और दालचीनी इन सब चीज़ों को आप हटा दें mixture को अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे उसके बाद ही हम इसको एक fine paste में पीस लेंगे यहां हमारी silky smooth मकमली gravy बनके तयार है इसमें आप पनीर, आलू या मटर पनीर, कई सारी सबजियां आप इसमें बना के तयार कर सकते हैं यहां मैंने बिंडी ले लिया है बिंडीों को बहुत अच्छे से wash कर लें इसका tip or toe cut कर दें और बिंडी को 1.5 इंच के हिसाब से आप इसके pieces कर लें और pieces करने के बाद हम इसको बीच में से एक बार slit भी कर देंगे जिसे हम जब इसको cook करेंगे मसालों का जो flavor है वो अंदर तक बिंडी में अच्छे से absorb हो जाए सारी बिंडी यहाँ पर तयार है अब हम एक पैन लेंगे और पैन में डाल देंगे एक चम्मच घी इस घी को गरम हो जाने देंगे गरम होने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा अजवाइन अजवाइन अच्छे flavor के साथ साथ आपको digestion में भी बहुत हेल्प करता है सारी बिंडियों के इसमें डाल देंगे और हाफ कुक होने तक हम इसको टॉस करेंगे बिंडी यहाँ पर हमारी almost 70% तक कुक हो गई है इसमें थोड़ा से नमक एड़ कर लेंगे और इसको मिक्स कर देंगे तो 70% तक की भिंडी को cook करेंगे बाकी का 20% हम इसको gravy के साथ cook करेंगे तो इसमें हम अपनी gravy एड़ कर देते हैं जो हमने बना के रखी हो ही थी आलेड़ी और gravy की की जो quantity है अप अपने हिसाब से ठोड़ा सा adjust कर सकते हैं अगर आपको बहुत जादा gravy वाली बिंडी पसंद है आप जादा एट कर दें अगर आपको थुला सूखा खाना पसंद है तो आप इसमें gravy कम भी कर सकते हैं क्योंकि भिंडी दो प्यासा बना रहे हैं तो इसमें डाल देंगे अनियन के कुछ पैटल्स और साथी में डाल देंगे डाइस किया हुआ टमाटर अनियन और टमाटर को हमें इसमें बहुत जादा नहीं पकाना है बस एक मिट तक सौटे करें भिंडी हमारी अल्यडी 90% कूक ह अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो यह हरी मिश डाल सकते हैं और साथी में हर्या धनियन डाल के इसको कार्निश कर लें बिंडी हमारी बनके एकदम तयार है इसको गर्मा गरम सर्फ करें पराठे के साथ चपाती के साथ रोटी नान किसी के भी साथ यह बहुत डिलीश बन डिलीश रेसिपी दो नोट फोगेट तो सब्सक्राइब दे चैनल और आप हमको इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं तिल देन स्टे कनेक्टी तो कुकीजी विश्रती बाई टेक्यर अन इंजॉए झाल